नमस्कार किसान साथियों मैं हूं सानु चोदरी और इस वक्त मैं मौजूद हूं स्री गंगे मा कोल इस्टोरी प्राइवेट लेमिटेड हात रजम है और यहां पर आज आलू के बोली के रेट लग रहे हैं क्या इस्तिती चले यह बात जानेंगे लेकिन मैं आपको एक बात से आगा कर दूं मंडियां लगातार तूट रही है और तूटने के कारण रेटों में उतार चड़ाव का दोड़ जा रही है और जो फेस्बुक पर उल्टे सीदे पोस्ट कर रहे हैं वह प्राहमक पोस्ट हैं और उसका कोई भी लेना देना नहीं है क्योंकि मंडियों लग चुका है और कई दोशों ने आलू बारत से लेना भी बंद कर दिया ऐसे मैं मंडियों लगाता तूट रही हैं मंडिया लगाता तूटने के कारण अच्थिति कचु अनुवान हो रही है मेरे साथ में किसान मौजूद है जिनका आलू विकाह है और मैं उनसे पुछ लेता ह मंडि से बताए जा रहा है कि मंडिया तूटी है और तूटने के कारण ही रेट में गिरावट देख रही है थोड़ी सी थोड़ी सी गिरावट देख रही है ज्यादा बड़ी नहीं अभी फेस्बुक पर लगातर कई लोग जो है बड़े-बड़े डालने उनका कुछ पने कौन सा अलू बिचना है ती अपना जो सेंटिस्ट पैप्सी यह एक बैराइटी आलू यह तो अच्छा है ठीक है जो बड़ी आप तो मुझे लग रहा है कि निकालने में बलाई समझे हैं कितना पैकेट निकाल दिया आज मैंने एसे निकाल देटर सो पैक्टत कितना भी रह गया होगा दो उसका क्या करना जो भी चुंहां तर दिर यह नहीं कि मैं एक साथ ही पर रूप तो सब्सक्राइब कलते जी होगी तो क्किते भी लेंगे और व्यां फेस्टा पर ना पड़ा ने तो फेस्बुक तो या यूट्यूब पर ने यूप बता रहें 22 रुपे कि लो मुझे 22 रुपे कि लो को रेट लोट की नहीं आ रहा तो व्यापारी आपको देख क्या देगा सब्सक्राइब कहां से देगा आपने बच्छे वेशेगा वह सकता है कई किसान होगता है यह व्याप सब्सक्राइब करेंगे और आपको निवेदन आपसे करेंगे कि जो भी नई है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में बेल आइकन है है उसे ओल पर सिलेक्ट कर लें देखे मैं आपको बता दूं ज्यादतर मंडी है अज रवीवार होने की वज़े से ज्यादतर मंडियां बंद हैं लेकिन जहां जहां मंडियों में 2-4 आड़त खुल जाती है तो वहां पर आलू की रेट भी लगते हैं तो देखिए मैं आज बितातों मालब्राइ की मंडी में 37 pact है ग वीर जोर जो रख़ए एक हिएस रुप्य किल से लेकर 20 रूत गलो है 302 विकाहे 20 रुपे किलो से एक रिपे किलो जयोती भीकाहे 1820 गवेकलisrub-이लो चेमिस्वो ना भीक ओ एठारní रूपे किलो यह मद्राइब मंडी के साथे 500 रुपे प्रती फैक्ट लिखा है बात कर लेते हैं आपके पंजाब की तो पंजाब में सगर फ्री आलू जो है 7100 प्रती पैकट विखा है L.R. ***-700 डायमन्ड मीडियाम आलू जो है तो 1700 सनभ शार सूर्व सहार steep तो यह तो यह तो बैंगलोर की रेट और बात कर लेते हैं आगरा की बाव की बारे में तो आगरा में जो आज विका है 377 विका है 15 रुपे किलो और ख्याती विका है 13 से 14 रुपे किलो तक बात कर लेते हैं चिपसोना की आगरा की मंडी में तो 14 रुपे किलो से लेकर 16 रुपे किलो तक बात कर लेते हैं और नहीं यहाँ पर जो अगर बात किना फLoveival का बाद मंदूघ में तो यहाँ पर 10 रुप्र के ऐराइक है की किलो तक इता बिका है। आजात्पूर मंडी की बात कर लेते हैं तो हर किसम का अलू यहां पर 5 रुपे गुलोस से लेकर 22 रूपे किलो लॉक्ट अहल आर् मद्य परदेश का सतर रूपे कंलो से लेकर 19 अहलार गुज्रात॥ 17 रूपे की लेकर उत्तर प्रदेश का जो आलू है वह 16 रुपे क्लों मुंबई की मंट्पकन है लाला अहलू गुज्रात का पंदरसे से सूल है हाइब्रेड आलू 13 रुपे कि लेकर 15 रुपे किलो तक बिका है और बात कर लेते हैं गुजराथ में MP की तो साथ रुपे किलो से लेकर 12 रुपे किलो क्लों तक इलावादम बात कर लेते हैं जीफूर की तो जणना चाहते हैं तो मैं बता थू कानपुर की मंडी में ऐस जो रेड़ चला है वह संन्तूरी से लिए MAXL JIM और मंडी की तो लग्णव मंडी में ये 10 ुरु टाक अलू विका है चलिए किसानजातियों जैपुर मंडी की fulfill Crossing जैपुर मंडी में आज लिए है थाराबाद की बात कर लेता है तो 302 आलू अठार रुपे लोगे लेकर बीस रुपे लो तक चल रहा है अले किसान साथी आप थोड़ा जानकारी ले ले लेते हैं क्या इस्तिति इसमें समय चल रही है किसान साथी मेरे साथ में किसान मौझूद हैं और युबा किसाने में इन से पूछ लेता हूं क्या इस्तिति चल ले यह क्या नाम अब भाई से आए हैं कौन सा अलू कि यह यह गया नहीं जी तो बाइस रुपे के लोगा रेट चाहिए था आलू तो तो तुमारा बहुत ज्यादा सुपर निकल ला था अरे साथ सही कहते हो काई देखो डाउन और ने तो टाउन तो हम तो बाई बता रहे थे कि डाउन इस्तिति चल रही है क्योंकि मारे मंडियों में हमेशा बीवी आई पी आलू विकता है जो ब्यास्ट वालेटी होता है निकले अखड सामने हां साब सभी आई गलत गयर है त कितना बचा होगा जार पैकट से बचेंगे उनका क्या करना है बेचेंगे बुनने पर अभी नहीं बेचेंगे अगली बोली बेचेंगे और डाउन नहीं रात देन दो कि और यहांं पर भी कंगे बिटियो में सब्सकून वहां को यह विज्यों की किसान का विरूधी अक्तें सब्सक्राइब नुम्हें को किसानी देखतें अब जैसे घंशां की चिसानों का विरौधिया है लेकिन कैसंत्त परने हक पिक हकी देखेंगे पर आने क्या क्या बोलते हैं लोग जमीन अखीकते देखो फेस्बुक पे डाल दिया 890 का सौधा हो रहा है और फलाने कुल्ड में किसी कुल्ड में नहीं हुआ हमारे के कितने लगी चैसों नहीं नहीं लगी आज कितने बेचे दिए बहुत होते हैं अपना कुल्ड का बाड़ा और कर जा चुकाने के लिए यह नहीं है कि उसके चक्रम बैठे थे नहीं है अब देखेंगे यह किसानों को देखेंगे में कहता हूं बेखते रहना चाहिए आप जो है अब निचे उतरते जा रहा है बिल्कुल बिल्कुल तो आप महंगा क्यों नहीं ले सकते यह बताओ अब सब्सक्राइब निकालो आप निकालते रहेंगे तो आपको मतलब नहीं होगा महंगा हो जाएगा तो महंगे की रिट मिल जाएंगे और अगर सस्ता हो गया तो यह सारा कुछ वह हो जाएगा संपन हो जाओगे अवरेज और सतन निकालता चलेगा कभी सासव गरा कोई अजार भी करा या बारे सब्सक्राइब सब्सक्राइब बिख जाएगा और ना हो तो फिर 200 भी बिखने में देर नहीं लगती है किसान को हमेशा यही करना चाहिए आपने हैसा हर रेट लेने चाहिए यह किसी के ऊपर आरोप लगाने से कुछ नहीं होता है बैराल किसान साथी हो मेरे साथ जैगंगे कोल्ड इस्टोरी प्राइबेट लिमिटेट से सब्वेवन प्रजाती हो कि आपने रेट जाने और ज्यादातर किसानोंने अपना अलू जो है अब इस्टिती यही हो चुकी है लेकिन हां मंड़ियों में केवल बैस्ट क्वालिटी के आलू है उसी के दाम जो है 19-22 रुपे किलो चलने चाहिए मैट्टे अपालों चाहिए मद्रवियों जैसे आपने बीच में देखा है तो इत्तिफाक है तो आप द्यार रखिए अग आपको कोल्ड स्टोरेज की हकीका दिखाना मंडी के रेट भी हमने बताए बैराल किसंस आती हो मेरे साथ मेरे इतना ही दन्यवाद आपका दिन सोबो